नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो है निमरा अहमद का J&K में धारा 370 को लेकर विधानसभा में मारपीट। जी हां, बड़ा दिलचस्प नजारा देखने को मिला है जम्मू-कश्मीर की विधानसभा में। जो नहीं चाहते कि जम्मू-कश्मीर आगे बढ़े, जो नहीं चाहते कि जम्मू-कश्मीर के युवाओं को आ, नई चीजें वो एक्सप्लोर करें, वो चाहते हैं वो पत्थरबाज बने रहें, उनके इशारों पर नाचते रहें, उनके गुलाम बने रहें, उनके स्लेव्स बने रहें। उन लोगों ने एक साजिश रची कि 370 को हटाने के लिए रेजोल्यूशन लेकर आओ और ये करो वो करो करो। उसके बाद बड़ा हंगामा हुआ जी। बीजेपी के सांसदों ने कहा ऐसा कैसे, सांसद कह रहा हूँ एमएलए ने, एमएलएज ने कहा, और फिर भयंकर हाथापाई हो गई, मारपीट हो गई। और देखिए ऐसी तस्वीरें अभी आएंगी क्योंकि जम्मू-कश्मीर का एक वर्ग है जो बहुत तिलमिला रहा है, क्योंकि उनके पास पावर नहीं है। जो पहले की तरह लूट खसोट हो रही थी, वहां के कश्मीर के युवा जो थे वो जो कुछ करना चाहते थे वो उनके गुलाम बने हुए थे, वो अब मिल नहीं पा रहा। तो बौखलाए हुए हैं कि किसी तरह से इसको मजहब से जोड़कर, इसको बाकी चीजों से जोड़कर 370 को वापस लाया जाए कि फिर पुरानी राजशाही वापस मिल जाए उन्हें, कि भाई हम बीच में बैठे हैं, पहले दिल्ली से बात चले, हमारे तक पहुंचे, हम फिर देखेंगे उसका क्या करना है। अभी तो दिल्ली से बात चल रही है, सीधे वहां के लोगों तक पहुंच रही है और ये इनको बर्दाश्त नहीं, तो इसके खिलाफ लगे हुए हैं। तो चलिए देखते हैं जरा पाकिस्तान में इसको लेकर क्या हलचल मच रही है। Let's see.
देखिए, वो शुरू से पाकिस्तान का हिस्सा रहा है, चाहे जो कश्मीर का वो हिस्सा है ना जिस पे आ, इंडिया का अभी कंट्रोल है, ठीक है, जम्मू-कश्मीर की बात कर रही हूँ ना, उसी पे इंडिया का कंट्रोल है, ठीक है।
कौन? कश्मीर, जम्मू-कश्मीर। अच्छा,
तो वहाँ के लोग ये कह रहे हैं कि वो चाहते हैं कि उनके साथ
एक बंदे ने बैनर उठाया हुआ था कि आर्टिकल 370 को बहाल करो, बाकी सब कह रहे थे कोई बहाल वहाल नहीं होगा, हम इंडिया का पार्ट है।
हम्म तो आर्टिकल जो हमारा वो जिसका आप नाम ले रही हैं तो उस उसमें ये है कि वो पाकिस्तान का हिस्सा है।
370 पाकिस्तान का हिस्सा तो कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ, उसमें ये हिस्सा है कि कश्मीर
दीदी कुछ भी नहीं पता है दीदी आपको, और आप चलिए कश्मीर पर ज्ञान देने दीदी कि कश्मीर तो पाकिस्तान का हिस्सा रहा है। आपके अब्बू ने हिस्सा बनाया था या आपके दादा जान ने? किसने बनाया था हिस्सा? पाकिस्तान को पैदा हुए 78 साल हुए, जम्मू-कश्मीर सैकड़ों साल से है। तो बच्चा कहेगा कि बाप पर मेरा हक है, मैं अपने दादा को तो मैं बताऊंगा कि किसके हिस्से में था मैं।
मतलब अलग से अपने फैसले लेगा, लेकिन जब वो हटाया गया तो इंडिया का उसको पार्ट बना दिया।
I think this is not fair, ऐसा नहीं होना चाहिए। और लेकिन वहाँ की जो
निमरा, ये बात ना आपको भी समझने की जरूरत है कि 370 हटाने के बाद जम्मू-कश्मीर भारत का पार्ट नहीं हुआ। ये बहुत थॉरली आप लोगों को इस बात की जानकारी लेनी पड़ेगी और ताकि आगे से आप लोग गलत फैक्ट ना डालें।
370 जो था वो किसका पार्ट था, वो किसने लगाया था, कब लगा था? जम्मू-कश्मीर जब भारत के साथ शामिल हुआ, जब वहां के महाराजा हरि सिंह ने एक्सेशन ऑफ डॉक्यूमेंट एक्सेशन पर साइन कर दिया, वो भारत में उनका विलय हो गया जम्मू-कश्मीर का, जैसे बाकी रियासतों का हुआ था। उसके बाद स्पेशल पावर्स दी गई जम्मू-कश्मीर स्टेट को, स्पेशल स्टेटस दिया गया। उसके तहत एक टेम्पररी, ये लगाता हूं स्क्रीनशॉट पढ़ लीजिएगा, टेम्पररी आर्टिकल 370 जोड़ा गया उसमें, जिसके आगे क्लियरली लिखा था टेम्पररी। और ये क्या था? ये भारत का आईन था, भारत का कॉन्स्टिट्यूशन था। जम्मू-कश्मीर के शामिल होते ही भारत में उसके आईन के मुताबिक चलना पड़ेगा, आपको संविधान के मुताबिक चलना पड़ेगा। तो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन 1947 में ही लागू हो गया वहां पर, जैसे ही विलय हुआ तो वहां पर भारत का ही कानून चलता था, वो तभी भारत का पार्ट बन गया था 1947 में। तो अगर आप ये कहते हैं कि 370 हटाने के बाद वो भारत का पार्ट बना, तो ये सरासर गलत है। अगर वो भारत का पार्ट अब बना तो 370 किसने लगाया, किसके कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक वहां पे सरकारें चल रही थी तब से अब तक, किसके कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक वहां पे इलेक्शंस हुए, किसने इलेक्शंस कराए, इतने सारे इलेक्शंस हुए हैं, भारत सरकार ने कराए ना, भारत सरकार बजट देती है ना, भारत सरकार के लिए लोग काम करते हैं ना वहां पे। तो ये बात आ, आगे से आप लोग ये प्लीज मत कहिए कि 370 हटाने के बाद वो भारत का पार्ट हुआ, नहीं, 370 हटाने के बाद कुछ नियमों में छूट मिली, भारत का पार्ट वो 1947 से है।
वहाँ की जो यू अ, अ, है क्या कहते हैं पॉपुलेशन है, उसको बेहतर पता है कि आया हमारे लिए पाकिस्तान के साथ रहना बेहतर है या हम इंडिया को अपना रूरल एक्सेप्ट करें तो वो ज़्यादा बेहतर है।
वहाँ असेंबली में पाकिस्तान का नाम एक बार भी नहीं लिया गया, एक बार भी नहीं लिया गया। वहाँ लड़ाई पाकिस्तान के साथ मिलने के लिए हो ही नहीं रही।
अच्छा, तो उनका ये है कि हमें इंडिया का इस साइड पे जाना है।
एक बंदे ने ही बैनर उठाया हुआ था बस।
अच्छा, देखिए मुझे इतना
तो 370 रिस्टोर करना भी इंडिया के खिलाफ जाने की बात नहीं है ना, ऐसे वो रहेंगे इंडिया के साथ ही, बस उनको वो स्पेशल स्टेटस का दर्जा चाहिए जो उन्हें 1947 में दिया गया था 370 के मुताबिक, या 1948 में जब भी दिया गया। इस बात की चर्चा नहीं हो रही कि हमें पाकिस्तान के साथ जाकर मिलना है, वो कह रहे हैं कि वो स्पेशल स्टेटस हमें दे दो।
मुझे इतना ज़्यादा तो नहीं पता, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, वो पाकिस्तान का ही पार्ट है, उसको पाकिस्तान का ही पार्ट रहना चाहिए।
कश्मीर हमारे हिस्से में कब आया था?
कश्मीर मुझे तो लगा ही नहीं को कभी हमारा उस तरह से ऑफिशियली हिस्सा रहा है, ठीक है। लेकिन वो जब पाकिस्तान के हालात देखते हैं जो इंडिपेंडेंट है, ठीक है, दिखने में, ठीक है, तो फिर वो यही कहते होंगे कि इंडिया हमसे ज़्यादा ग्रो कर रहा है पाकिस्तान से, तो शायद उनको अपना इसमें बेनिफिट्स नज़र नज़र आ रहे हैं, इसलिए वो कह रहे हैं कि हमें उनके साथ जाना है।
अच्छा, हाँ,
खैर,
आपको पता है कि जब पार्टीशन हो रही थी वहाँ के महाराजा, वहाँ की जो जितनी भी प्रजा थी वो पाकिस्तान के साथ आने के लिए तो मानी नहीं थी, उन्होंने कहा हम अपना अलग बनाएंगे।
या दे हैव राइट, अगर वो चाहते हैं कि वो अपनी अलहदा रियासत बनाएं इंडिपेंडेंट हो गए, तो मेरे ख्याल से ना हमें थोड़ा सा ब्रॉड लेवल पे जाके उनको ये स्पेस देनी चाहिए।
आपको लगता है कि अगर वहाँ आर्टिकल 370 बहाल कर दें,
नहीं, इसका काउंटर क्वेश्चन निमरा ये नहीं हो सकता। अगर मैं होता ना आपकी जगह पे और एक निष्पक्ष अगर मैं होने की बात करता, एकदम बैलेंस बात करने की कोशिश करता, तो मैं कहता कि अच्छा ठीक है, आपने कहा कि जी अगर वो आज़ाद रियासत चाहते हैं तो उनकी बात सुनी जानी चाहिए और उनको ऐसा करना चाहिए, तो मैं पट्टे से सवाल करता तो फिर बलूचिस्तान वाले भी आज़ाद रियासत मांग रहे हैं तो क्या बलूचिस्तान को भी अलग कर देना चाहिए पाकिस्तान से? तब बैलेंस बात बनेगी। ऐसे तो बात कट जाती है, क्योंकि मतलब पाकिस्तानियों को तभी समझ में आएगा जब आप उस सेंस से उनको बताएंगे कि अगर आप कश्मीर की आज़ादी की मांग करते हैं और उसको सपोर्ट करते हैं, फिर आपको बलूचिस्तान को भी आज़ाद करना पड़ेगा, क्योंकि बलूचिस्तान पर कब्जा किया हुआ है पाकिस्तान ने, और ये तो डॉक्यूमेंटेड है, ये तो डॉक्यूमेंटेड है।
अगर वो वहाँ बहाल हो जाएगा तो कश्मीर इंटेग्रल पार्ट नहीं रहेगा इंडिया का, तो क्या वहाँ पर उस तरह से डेवलपमेंट्स हो पाएंगी जैसे अब हो रही हैं?
आई थिंक हो सकेंगे,
हो पाएंगी क्या?
हाँ शायद।
क्योंकि
यार वैसा नहीं कहना चाहिए, लेकिन इन दीदी को ना आ, कुछ भी पता नहीं है, ना जियो पॉलिटिक्स का पता है ना कश्मीर, बस ये ही पता है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और कश्मीर जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा है, दैट्स इट। इसके अलावा इनको कुछ नहीं पता, ना कश्मीर की हिस्ट्री इनको पता है, ना कश्मीर की पॉलिटिक्स इनको पता है, कुछ भी नहीं पता इनको, तो इनसे सवाल पूछना बेमानी।
रहे हैं तो वो खुद भी पाकिस्तान का पार्ट नहीं बनना चाहते। मुझे लगता है मुझे
क्या बोल दिए हाय,
मुझे लगता है कि पाकिस्तानी एक बिला वजह की जंग जो है उनमें है इंडिया और पाकिस्तान में कश्मीर को लेके। कश्मीरी खुद ही पाकिस्तान का पार्ट नहीं बनना चाहते और ना ही मुझे लगता है वो इंडिया का पार्ट बनना चाहते हैं। वो एक अलग ही रियासत के तौर पे सामने आना चाहते हैं। दैट्स माय opinion.
आपको लगता है वो इंडिया का पार्ट नहीं बनना चाहते?
हाँ, मुझे लगता है।
वो कैसे?
क्योंकि आए रोज़ वहाँ पे देखो, क्योंकि इंडिया जो है वो एक ऑब्वियसली मेजोरिटी वहाँ पे हिंदू है ना, तो
वहाँ मेजोरिटी मुस्लिम्स की है कश्मीर के अंदर।
अ, हाँ, लेकिन लेकिन वो पार्ट तो इंडिया का है ना, लेकिन कश्मीरी जो हैं वो एक माइनॉरिटी हैं इंडिया में ना। मुझे लग
नहीं, आपको किसने कहा?
अ, मुझे लगता है क्योंकि मुझे लगता है कि कश्मीर जो है अ, उसके अंदर मुस्लिम्स हैं, लेकिन वो इंडिया का पार्ट नहीं बनना चाहता है। और इंडिया में जैसे इंडिया के जो बहुत सारे लोग हैं, अक्सर वहाँ पे भी जो हैं वो अब अब्यूज़ होता रहता है, फिज़िकल भी कोई ना कोई लड़ाई होती है, प्रोटेस्ट होते हैं। अ, तो मेरा नहीं ख्याल है कि कश्मीर हाँ, कश्मीर में भी जैसे समटाइम वॉर की सिचुएशन होती है, वहाँ पे कर्फ्यू लग जाता है किसी ना किसी सिचुएशन पे, तो मेरे ख्याल से आ, वो भी पार्ट नहीं बन रहना चाहते हैं।
कहाँ, कश्मीर में? वहाँ कोई वॉर की सिचुएशन नहीं है मेरी जान। ये आप 2019 से पहले की बातें कर रहे हो, जब वहाँ सेपरेटिस्ट लोग मौजूद थे, जो वहाँ दुकानों को बंद कर देते थे, पथराव करते थे, घर से बाहर नहीं निकलने देते थे। ये आप तब की बात कर रहे हो जब वहाँ सेपरेटिस्ट थे, इसीलिए वहाँ कर्फ्यू लगा था, नेट बंद कर दिया गया था। ये आप तब की बात कर रहे हो। अब तो वहाँ अब तो वहाँ दुनिया की जी ट्वेंटी की मीटिंग इतनी बड़ी हो गई, दुनिया के तमाम लीडर वहाँ पर आ गए, वो तरक्कियों में आगे जा रहे हैं।
अ, तो मैं भी मैंने जो है अभी न्यूज़ से वो इतनी अप टू डेट नहीं रहती हूँ, तो मुझे इस हवाले से नहीं पता, लेकिन जो मेरे प्रीवियस जो है एक्सपीरियंस रहे हैं न्यूज़ के हवाले से और ये सब चीज़ें देखते हुए, तो मुझे तो मेरा तो ख्याल ये है कि इंडिया कश्मीर जो है पाकिस्तान का तो पार्ट नहीं बनना चाहता। और वैसे भी पाकिस्तान की जो सिचुएशन है, बहुत सारे अभी उन पाकिस्तानी माइग्रेट होना चाहते हैं, डिफरेंट दूसरी कंट्रीज़ में ना जाना चाहते हैं, तो कश्मीर क्यों पार्ट बनेगा?
अब मुझे ये बताएगा, अगर थ्री सेवेंटी वहाँ लग जाता है आर्टिकल, अगर इंटीग्रल पार्ट नहीं रहता इंडिया का
ये गलत नैरेटिव आप दे रही हैं निमरा। 370 लग जाना भी ये नहीं है कि वो इंटीग्रल पार्ट नहीं है, वो इंटीग्रल पार्ट तभी हो गया था और तभी हमने 370 लगाया था उस पर, तो तब भी इंटीग्रल पार्ट था, 370 हटने के बाद भी इंटीग्रल पार्ट है, और अगर 370 वापस आ जाए, वैसे तो होगा नहीं है, आ जाएगा तब भी वो इंटीग्रल पार्ट ही रहेगा इंडिया का। आप लोग इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हो?
इंडिया का कश्मीर ऑफिशियली, तो आपको लगता है कि कश्मीर के अंदर तरक्की हो सकती है?
अ, जैसे एक कंट्री का नेम मैं भूल गई हूँ, I don't know क्या क्या नेम है उस कंट्री का, अ, लेकिन अगर उसने भी जो है स्टैंड कर लिया है,
कौन सी कंट्री मुझे बताएं?
मुझे लग I don't know, मतलब आई मुझे याद नहीं है अभी कंट्री का नेम, लेकिन उसने भी अगर स्टैंड कर लिया है तो मेरे ख्याल से कश्मीर भी।
ताइवान?
हाँ, अफगानिस्तान, You can say Afghanistan और I don't know I don't remember the name right now लेकिन मुझे लगता है कि अगर वो स्टैंड कर सकती हैं तो बस यूनिटी चाहिए पब्लिक के पास पब्लिक में होनी चाहिए तो मेरे ख्याल से वो पॉसिबल है।
अच्छा मुझे एक बात बताएगा, जब कश्मीर के अंदर कर्फ्यू लगे होते थे, आए दिन पथराव होता था, जब वहाँ 370 आर्टिकल लगा हुआ था जिसके मुताबिक ऑफिशियली पार्ट नहीं था इंडिया कश्मीर इंडिया का, तब वहाँ तरक्की क्यों नहीं हुई?
तब वहाँ पे तरक्की के वही रीज़न है ना क्योंकि कश्मीर में जो है मुस्लिम्स हैं तो वो क्यों चाहेंगे इंडियन जो हैं वहाँ पे डेवलपमेंट हो।
इंडियन क्यों चाहेंगे? मतलब वहाँ जो पथराव कर रहा था वो मुसलमान ही थे, वहाँ जो सेपरेटिस्ट थे वो मुसलमान थे जो मुसलमानों पर पथराव कर रहे थे। वो
फिर यही है कि हमारे
यासीन मलिक कौन थे? मुसलमान हैं, बल्कि जो सेपरेटिस्ट जितने वहाँ थे वो सारे मुसलमान थे जो अपने मुसलमान बहन भाइयों पर पथराव करते थे, सब पर करते थे।
इसी तरह अगर सेम जैसे अफ़गानिस्तान में भी तालिबान है, तालिबान भी तो मुस्लिम है ना, तो इसी तरह मुझे लगता है कि हर कंट्री में इस तरह के तशद्दुद पसंद और एक्सट्रीमिस्ट लोग मौजूद होते हैं, तो मेरे ख्याल से यही रीज़न हो सकता है कि किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट ना होने में।
इन मैडम को भी कुछ भी नहीं पता। पाकिस्तानियों के साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उनको बिल्कुल नॉलेज नहीं है। हमारे यहाँ जो बच्चे हैं, हमारे यहाँ जो बच्चियाँ हैं, आप उनकी नॉलेज चेक करो कभी जाकर, उनको नॉलेजेबल चीज़ें पता होती हैं। वही नहीं कि मुझे नहीं पता, मुझे लगता है, मेरे ख्याल से, ऐसी बातें नहीं होती। भरपूर नॉलेज होती है।
कश्मीर तो हमारा पाकिस्तान का ही पार्ट होना चाहिए, हम क्यों इंडिया को दे दें?
लाहौर तो हमारे पंजाब का पार्ट होना चाहिए, हमारे भारत का पार्ट होना चाहिए, हमने क्यों दे दिया? हम इस पर दावा ठोकेंगे क्योंकि हमारे महाराजा रंजीत सिंह लाहौर पर राज करते थे और लाहौर सेवेंटी परसेंट हिंदू और सिखों सिखों का था, वहां पर रहते थे, तो लाहौर हमारा होना चाहिए। ठीक है, आपके ही लॉजिक से।
अच्छा, देने की बात नहीं हो रही, मैं उस पार्ट की बात कर रही हूँ जो ऑलरेडी इंडिया के पास है।
जी। तो इस पे तो हमारी हुकूमत को ही स्टैंड लेना चाहिए और अपने इक़्तिदार को इस्तेमाल करते हुए अपना हिस्सा वापस लेना चाहिए उनसे।
हमारा हिस्सा कश्मीर हमें विरासत में मिला था क्या?
मतलब कि कश्मीर हम हाँ, हमारी विरासत ही है। <laughs>
आपको क्या, आप मतलब जहाँ जहाँ मुसलमान होंगे वहाँ
तो अपने अब्बू से मांगो ना कागज, विरासत है तो। पाकिस्तान के किसी भी बाप से मांगो ना विरासत, कि उसके कागज विरासत में हमें मिला था, हमें जरा कागज दिखाइए। पाकिस्तान को पैदा हुए जुमा जुमा सतहत्तर साल हुए हैं और आपसे चार सौ पांच सौ हजार साल पहले से वहां पर मौजूद है कश्मीर, वो आपका कैसे हो गया भाई?
आप पैदा हुई हैं बाद में और आप दावा ठोक दें कि हमारे आठ पुश्त पहले जो पैदा हुआ था उस पर मेरा हक है, पॉसिबल है क्या? कमाल है।
कि वो हमारी विरासत है।
हाँ, वो हमारी विरासत है।
ऐसे सऊदीया भी फिर हमारी विरासत हुआ, अफगानिस्तान भी हमारी विरासत हुआ, कतर, इजिप्ट सारे हमारी विरासत हुए। ये कैसी बात हुई?
है बस हमारी विरासत ही होनी चाहिए असूलन तो।
तो हम किसकी विरासत है? हमारे मुसलमान यहाँ पाकिस्तान छोड़कर क्यों भाग रहे हैं?
पाकिस्तान में क्योंकि उनको फैसिलिटीज़ नहीं मिलती, फिर उन्हें बाहर जाना पड़ता है। हुकूमत को चाहिए कि वो उनके लिए सारी फैसिलिटीज़ अरेंज करें ताकि वो बाहर ना जाएं और अपने मुल्क से मोहब्बत करें और अपने मुल्क के लिए ही वो सर्व करें। लेकिन जब उन्हें यहाँ पे नहीं चीज़ें मिलती तो वो बाहर मूव आउट कर जाते हैं।
वो शख्स जो बैनर लेकर जम्मू-कश्मीर Assembley के अंदर खड़ा हुआ था, आपको क्या लगता है उसको फंडिंग हुई है, उसकी ब्रेन वॉशिंग हुई है जो उसने जम्मू-कश्मीर के अंदर खड़े होकर ये बात की है?
उसकी अब जो भी वे पैसे शैसे दिए होंगे उसको,
कि इंडिया का पार्ट नहीं बनना चाहिए, आर्टिकल 370 को बहाल करो।
ब्रेन वॉशिंग ही होगी उसकी जो वो ये बात कर रहा है। जी।
क्या कहते हो आप, कितना फैसिलिटेट किया इंडिया ने कश्मीर को
मुझे इसके बारे में आइडिया नहीं है।
और पाकिस्तान ने कितना फैसिलिटेट किया?
अ, पाकिस्तान <laughs> पाकिस्तान के बारे में भी नहीं पता कितना फैसिलिटेट किया उन्होंने।
नहीं पता, बिल्कुल भी नहीं पता।
नहीं पता, नहीं पता।
तो आप चाहते हो कि फिर भी पाकिस्तान का हिस्सा बने?
ये तो है।
क्या करेंगे हम?
क्या करेंगे मतलब यार देखो जो उन पे जुल्म हो रहा है कम से कम वो तो ना हो ना, वो उससे तो बचाया जा सकता है ना उनको।
कौन सा जुल्म
<laughs> जो उन पे तशद्दुद हो रहा है, जो उन पे मतलब कि बॉम्ब शेलिंग वगैरह और ये वो जो भी सारी चीज़ें हैं वो पाकिस्तानी बचा तो सकते हैं ना अपने।
पाकिस्तान में नहीं हो रहा?
<laughs> पाकिस्तान में भी हो तो रहा है लेकिन
अच्छा, तो फिर हम कैसे उनको बचाएंगे? वो बहुत वहाँ पर सुकून में है, उनको हर फैसिलिटी मिल रही है वहाँ पर। हमारे कश्मीर के अंदर आपको पता है लड़ लड़ के तीन से पाँच रुपए का एक यूनिट उन्होंने करवाया है।
अच्छा मैं इस पे क्या बोलूँगी,
तो आप क्या
लड़ लड़ कर नहीं, अपनी जानें देकर। आप ये पूरी बात बताइए, पाकिस्तानी फौजियों की गोलियों से छलनी होकर उन्होंने वो हक हासिल किया है, क्योंकि आप उनके पानी का इस्तेमाल बिजली बनाने में करते हैं, आप उनके संसाधन यूज करते हैं और उन्हीं को बिजली बेचते हैं, सात रुपए बनाते हैं और चालीस रुपए बेचते थे। तो कैसे बर्दाश्त करेगा कोई? जानें दी हैं उन्होंने, कुर्बानियां दी हैं पाकिस्तानी हुकूमत जम्मू-कश्मीर के लोगों ने बिजली के बिल कम कराने के लिए, बिजली का रेट कम कराने के लिए। लड़ लड़ कर नहीं किया है, जान देकर किया है।
आप क्या चाहते हो कि कश्मीर का हाल ये वाला हो? आपको कभी लगता है कि वो हमें चूज़ करेंगे?
लगता तो नहीं है लेकिन क्या कहा जा सकता है अब, उनकी चॉइस है।
तो कहें
<laughs> जो जो उनकी मर्ज़ी है, जो हमारी हुकूमत।
जब इंडिया ने ऑफिशियली उनको अपना इंटेग्रल पार्ट बनाया है, ठीक है, तब कश्मीर के अंदर अनलिमिटेड डेवलपमेंट्स हुई हैं। अब अगर वो आप उनका ऑफिशियली इंटेग्रल पार्ट नहीं रहेगा तो क्या वहाँ पर उसी तरह से बजट नाफिज हो सकता है जैसे पहले होता रहा है कश्मीर के अंदर?
हाय,
Without becoming the part of India, the integral part of India, आपको लगता है कि कश्मीर तरक्की कर सकता है?
कश्मीर तरक्की कर सकता है, लेकिन इसी तरह कि अगर पाकिस्तान उनका साथ दे तो।
चलिए छोड़िए, इनको भी कुछ नहीं पता, तरक्की कर सकता है। मैं चैलेंज करता हूं मैडम आपको, अगर आप तक मेरा ये वीडियो पहुंचे, मैं चैलेंज करता हूं आपको, आप एक महीना लीजिए, दो महीना लीजिए, छह महीना लीजिए, और अगर आपने साबित कर दिया ना कि आपका पूरा पाकिस्तान हमारे जम्मू कश्मीर के डेवलपमेंट के बराबर डेवलप्ड है, तो मैं मान जाऊं। आपके पूरे पाकिस्तान में वैसा रेल नेटवर्क नहीं है जो रेल नेटवर्क हमारे जम्मू कश्मीर में है। रेलवे का निजाम, पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर की यूनिवर्सिटीज कितनी है, आप जरा सर्च कर लीजिए कि हमारे जम्मू कश्मीर में यूनिवर्सिटीज कितनी है। एनआईटी और आईआईटी के बराबर के पूरे पाकिस्तान में कॉलेज कितने हैं? एक भी नहीं हमारे जम्मू कश्मीर में। आईआईएम के बराबर का इंस्टीट्यूट पाकिस्तान में कितने हैं? एक भी नहीं है हमारे जम्मू कश्मीर में। वहां का इंफ्रा देखिए, टनल देखिए, बिजली 24 घंटे रहती है, सस्ती बिजली है, हर चीज अवेलेबल है, खाना पानी पेट्रोल सब कुछ, टूरिज्म, नौकरियां, रोजगार। रोजगार की थोड़ी कमी है लेकिन वो पूरे देश भर की यही हालत है। तो रोजगार अब जाहिर सी बात है कि अगर एक करोड़ लोग होंगे तो जॉब की पोस्टिंग मिलेगी दस हजार, तो एक करोड़ लोग तो भर्ती नहीं हो पाएंगे और सबको नौकरी नहीं मिलनी, ये तो पॉसिबल ही नहीं, फिजिबल ही नहीं, सरकार नहीं दे सकती सबको नौकरी। जितने मेडिकल कॉलेज है क्या आपके यहाँ है मेडिकल कॉलेज, जितने इंजीनियरिंग कॉलेज है क्या आपके यहाँ है इंजीनियरिंग कॉलेज, जितने स्कूल्स हैं उस जिस लेवल के हैं क्या आपके यहाँ हैं, स्पोर्ट्स की जो फैसिलिटीज हमने दी हैं जम्मू कश्मीर में क्या वैसी हैं? नहीं है, पूरे पाकिस्तान में नहीं। बाकी स्टेट से तो मैं तुलना ही नहीं कर रहा, जम्मू कश्मीर में मौजूदा जितनी डेवलपमेंट हम लोग ने की है पिछले अठहत्तर सालों में, उतनी डेवलपमेंट तो आपको पूरे पाकिस्तान में नहीं है। और ये चैलेंज करता हूं मैं, कोई साबित कर दे कि मैं झूठ बोल रहा हूं, चैलेंज करता हूं, चैलेंज करता हूं, नहीं कर पाएंगे। और रही बात 370 की, तो मैं आपको पीएम मोदी की एक बात सुनाना चाहता हूं जो अभी इस तरह की बयानबाजी चल रही है ना, उसके ऊपर दिया है, सुनिए।
आज हमारी आंखों के सामने आर्टिकल 370 की जो दीवार थी ना, उस दीवार को मैंने कब्रिस्तान में गाड़ दिया है।
और जो सपने संजो रहे हैं कि वे कभी 370 सौ पुनर्जागरण करेंगे, फिर से लगाएंगे, वो कान खोल करके सुन ले, ये विरासत मामूली विरासत नहीं है। दुनिया की कोई ताकत दोबारा 370 नहीं ला सकती है।
तो ये पॉसिबल नहीं है कि 370 वापस हो जाए। हाँ, उस पर पॉलिटिक्स चलती रहेगी भाई, उनको भी तो पावर चाहिए ना, वो 370 वाला मलाई वाला टाइम चाहिए उनको कि सारी मलाई हम खाएंगे और जम्मू-कश्मीर के लोगों तुमको घंटा कुछ नहीं देंगे, हम खाएंगे पहले, ये होना है। 370 तो वापस नहीं आएगा, याद रखिए। पाकिस्तान रोता रहे, चिल्लाता रहे, 5 साल बीत गया ना, 50 साल ऐसे ही और बीत जाए। और कश्मीर तो खत्म है, पाकिस्तानी कश्मीर के नाम पर क्या कहूं, अपने ही, अपने ही पैरों को काट रहे हैं, अब बात गले तक पहुंच गई है, एक दिन आएगा गला भी काट देंगे वो अपना। शारक तो वैसे ही कटी हुई है उनकी। और ये मैं नहीं कहता, आपके यहाँ के लोग कहते हैं। शब्बर जैदी सुनिए।
क्या वजह है इंडिया से जंग करने की?
सर कश्मीर एक मामला है जो हल नहीं हो रहा।
कश्मीर का कश्मीर आपके हाथ से जा चुका है, भूल जाए कश्मीर को। कश्मीर लेना है तुमने, तुम लड़के ले लोगे। तुम क्या बातें करो यार, तुम ये कह रहे हो कि पाकिस्तानी फौज जाएगी और टैंकों में जाके श्रीनगर फतह कर लेगी, ये कह रहे हो तुम? Are you in senses? तीन दफा तुम ये हरकतें कर चुके हो, कारगिल में भी कर चुके हो हरकत, तुम्हें अभी भी अकल नहीं आई।
सर वो कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है।
शहरग थी ना तुम्हारी, कट गई। ट्रेन चला दी है जम्मू से श्रीनगर, बानीहाल पास के थ्रू ट्रेन जा रही है। कैन यू इमेजिन तुम किस दुनिया में बैठे हो? टाटा कंपनी का प्रॉफिट पाकिस्तान के जीडीपी से बराबर हो गया है, एक कंपनी का। तो कश्मीर आज़ाद कराने चल पड़े हो, खाने को रोटी नहीं है, कश्मीर आज़ाद कराएंगे, क्या बातें करो यार।
अब इसके बाद भी अगर आप लोगों को बात समझ में नहीं आ रही, इसके बाद भी आप लोगों को लगता है कि कश्मीर को हम जीत लेंगे, ये कर लेंगे, वो करेंगे, आपने लड़ कर देख लिया, आपने प्रॉक्सी वॉर करके देख ली, अभी भी आप कर रहे हैं प्रॉक्सी वॉर, आपने छेड़े पड़े हैं, आतंकवादी भेजते हैं, नहीं ले पाए ना, न ले पाएंगे, कभी नहीं ले पाएंगे आप। तो आपको पैसे खर्च करने हैं, आपको अपने लोगों की जान गंवानी है तो करिए। एक दिन आएगा ऐसा जिस दिन इंडिया का माथा होगा खराब, वो बोलेगा कि यार बहुत हुआ, एक ही बार में निपटारा करते हैं इनका, उस दिन होगी लड़ाई, और ऐसी भयंकर लड़ाई होगी तो सारा जज्बा, सारा कलमा तो 71 में बाहर आ गया था, इस बार उससे ही भयंकर बाहर आएगा, देखना। और जो कहते हो ना atom bomb, atom bomb, atom bomb, वो कहीं और घुस जाएगा आपके सारा। बैठा रहना, खेलते रहना एटम बम से, फुंतरू से।
तो ऐसी नौबत मत आने दो पाकिस्तानियों, तुम्हारी और बैंड बजेगी, फिर पानी के लिए भी चिल्लाओगे। अभी तो आटे के लिए चिल्ला रहे हो, फिर पानी के लिए भी चिल्लाओगे। पानी से याद आया, वो इंडस वाटर ट्रीटी पे कुछ चल रहा है, चिल्लाओगे पानी के लिए बहुत जल्दी। दोस्तों कमेंट करके आप बताएं आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।